कि अब अब देखते हैं बजार कैसे बीयुफ करेगा अच्छा के लगा था टीशे नमब अच्छे लगे थे इसमें कोई शक नहीं है जिस तरह का जाएंट है हम उसको ऐसे नहीं compare करना चाहिए कि इसके constant currency करो इतनी हाई इसके peers के इतनी हाई इसका जो immediate peer है उसका दो ही ती हाई है इस तरह का size रखता है T से इस तरह का humungus बेस बज़ जुगा उस बेस पे वो कहते हैं elephants can dance वो एक्दम perfect बैठता है यह भी भी industry-leading growth deliver करने का दमखम रखता ह अब कल react नहीं करा क्योंकि TCS अब वो आज करेगा नहीं करेगा मुझे तो यह भी नहीं पता बर TCS नो स्था आउट performance दिखाया जब इसके peers year till date काफी गिरेट TCS कम गिरा क्यों गिरा कम क्योंकि वो buyback ने दरसल मदद कर दी buyback ने stock को चड़ाया नहीं लेकिन buyback ने stock को hold करने अपने peers के सामें तोड़ास आउट performance एक issue है पर क्या अच्छा था क्लियर है सवा 3% की Q on Q growth TCS ने जो revenues में लेकर आया वो बजार उमीद से फिर भी बहतर है और बहुत अच्छा growth का आख रहा है सवा 3% अपने आप में कोई दिक्कत नहीं सीजनिली week quarter में TCS order book देखे 11.3 billion dollars के order कुछ खबर आगी है सर पांच रुपे किलो CNG के दाम बढ़ गया है यह दूसरी तीसरी का चाओ थी पांचमी बार वो बीच में खबर आई थी महाष्ण ने exercise reduce कर रहा तो उन्होंने 6 रुपे सीजनिली पास on कर दिया था वो 6 रुपे कान काटा था उ अब ही तक CNG वाली गाड़ी नहीं है अपनी तो ठीक है लेकिन यह सब के साथ दिक्कते यही सब जो है अभी सब्सक्राइब और इंफ्लेशन के जमागने आएंगे दिक्कते नजर आने वाली है ठीक हैने तो आचा टीसेस का 11.3 billion dollars की order wins highest ever supply side challenges की बीच में margins को defend कर पाना आख मुझे लगता है आज अपसाइट जनी रिज्यूम कर सकता है जब NASDAQ का ओरहम कुछ कम हुआ है NASDAQ कल पिटा था आज उस्तिनी strong recovery दिखा रहा है तो growth stocks के challenges आज इकलीज कम है तो शायद टीसेस अपने numbers पर perform करें इंफोर्सेस को भी रख दिया मैंने साथ में इंफोर्सेस हाला कि वीक विकेट पे है इयर तिल डेट कमजोरी देखने को मिल रही एक बहुत अच्छे आउट परफॉर्मेंस के बाद दरसल इयर तिल डेट दबाव है एचनी के stock पिट रहे है इन्होंने बहुत massively इंडेक्स को बेंचमार्क्स को आउट परफॉर्म करा ह हुआ है पर नंबर से पहले इंफोर्सेस में शायद थोड़ी सी position built-up होती नजरा है टीसेस के internals अच्छे थे और इंफोर्सेस ने तो आफलेट इंडस्ट्री लीडिंग डिलिवर करी है तो hopes यह है कि शायद यह भी अच्छे परफॉर्म करके दिखा दे पर टीसेस आउट है तो guidance important होगी पर यह दोनों numbers के चलते एक पहले और एक बाद में शायद in green trade करते हो नजरा है तो इन दोनों से शुरू कर रहा हूं मैं आज की team को दो heavyweights है logic के साथ देखते क्या होता इन stocks का access bank अब यह बड़ा मुश्किल है banks में outperformance है कल भी banks हरी निशान में eventually बंद हुए हैं बहुत चबाद reform हो रहे हैं strength के साथ move कर रहा है तो शायद आज भी यह stock हरे निशान में रह सकता है ना भी रहे आज specifically expiry के दिन पर यह pocket of strength है banks में जो